amitabhbachchan हाथ उठाकर कहते हैं पांच करोड़, और amitabhbachchan के सामने जब बिहार के सुशील कुमार बैठे हुए थे तब सारे बिहारियों को सुशील कुमार पर गर्व हुआ था। और उसी सुशील कुमार की तस्वीर आती है मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के साथ, और मुख्यमंत्री नीतीश कुमार सुशील कुमार के हाथों में उनका नियुक्ति पत्र दे रहे थे। नियुक्ति पत्र पाकर सुशील कुमार मुस्कुरा रहे थे और मुस्कुराते हुए सुशील कुमार की तस्वीर फिर से वायरल हो गई। वायरल फोटो में लिखा गया, पांच करोड़ रुपए जीतने वाले सुशील कुमार अब बीपीएससी के तहत बिहार में शिक्षक बन गए हैं। और सोचिए कि जिस आदमी के अंदर इतनी गुणवत्ता है, इतना ज्ञान है, वो आदमी जब बिहार के स्कूल में पढ़ाने जाएगा तो कितना शानदार पढ़ाएगा। और पूरा सोशल मीडिया पिछले दो तीन दिनों से सुशील कुमार के कहानियों से और सुशील कुमार के फोटो से भरा हुआ था। हमने भी वो फोटो देखा और हमने भी सोचा कि चलिए सुशील कुमार पर थोड़ी बात कर ली जाए। उसके बाद हमने सुशील जी को फोन किया। सुशील जी फोन उठाते हैं और कहते हैं कि हाँ, हम ज्वाइन किए हैं बीपीएससी। और हमारा अगला सवाल था कि भाई साहब, amitabhbachchan के सामने बैठकर अपना ज्ञान का गंगा बहाने वाला आदमी जो पांच करोड़ रुपए जीत कर आया था, उस आदमी को क्या जरूरत पड़ गई बीपीएससी के तहत नौकरी लेने की। सुशील कुमार एकदम ठंडे आवाज में और ठंडे दिमाग से कहते हैं कि देखिए भाई साहब, दो हज़ार चौदह में हमने बीएड किया था और दो हज़ार चौदह में जब हमने बीएड किया था तो उसी वक्त यह तय कर लिया था कि हमको शिक्षक बनना है। सुशील कुमार का Facebook या फिर सुशील कुमार को आप अगर असली में फॉलो करते हैं तब आपको मालूम होगा कि वो आदमी दिन रात पढ़ते रहता है। या तो वो आदमी पढ़ते रहता है या तो आदमी संगीत में डूबा हुआ रहता है। दो हज़ार बीस के चुनाव के वक्त जब हम उनके जिले में गए थे तब हमने उनका इंटरव्यू भी किया था और उस वक्त भी सुशील कुमार पढ़ ही रहे थे। सुशील कुमार से हमने पूछा कि बताइए भाई साहब, बिहार के सरकारी विद्यालयों के मास्टर साहब लोगों के लिए कहा जाता है कि वो लोग पढ़ाते वढ़ाते नहीं हैं। सुशील जी झट से जवाब देते हैं कि हम वहां पढ़ाने गए हैं और हमारा सिलेक्शन साइकोलॉजी में यानी कि मनोविज्ञान में हुआ था। ग्यारहवीं बारहवीं का जो क्लास होता है उसमें सुशील जी जाकर साइकोलॉजी पढ़ाएंगे और उसी को लेकर उनका सिलेक्शन हुआ है। सुशील कुमार से हम पूछे कि भाई साहब आप क्या कहेंगे, सरकार इतना नौकरी दे रही है, रोजगार दे रही है। तब सुशील जी कहते हैं कि बहुत अच्छा कदम है ये, अगर ऐसा नौकरी मिलते रहेगा तो बहुत अच्छी बात है। लेकिन इन तमाम चीजों के इतर सुशील कुमार की चर्चा सोशल मीडिया पर इसलिए भी हो रही है क्योंकि सुशील कुमार अपने वक्त के हीरो रहे हैं, अभी भी हीरो ही हैं। amitabhbachchan के केबीसी में जाकर पांच करोड़ जीतना कोई बहुत आसान बात नहीं है। लोग दस लाख, बीस लाख, पच्चीस लाख, पचास लाख तक जाते जाते एकदम से कमर टूट जाता है उनका और वो लोग सारे लाइफ लाइन का इस्तेमाल कर लेते हैं, उनको वापस आना पड़ता है। लेकिन बिहार के सुशील कुमार ने जिस तरीके से अपने ज्ञान के गंगा को वहां पर बहा दिया था, amitabhbachchan भी चकित थे और सुशील कुमार किस बैकग्राउंड से उठकर वहां गए थे ये भी सबको पता है। उनका एक तस्वीर amitabhbachchan वाला बहुत वायरल हुआ था, जब बोतल को लेकर वो अपने माथे पर डाल रहे थे और ऐसे ऐसे माथा हिला रहे थे। और वही सुशील कुमार जब बिहार के सरकारी विद्यालय में बच्चों को पढ़ाने के लिए जाएंगे तो सोचिए कि वो आदमी कितना बेहतर तरीके से पढ़ाएगा। यूं तो नीतीश कुमार और तेजस्वी यादव के रोजगार देने की कहानी खूब वायरल है, लोग बाग उस पर खूब टिप्पणी कर रहे हैं, कोई तारीफ कर रहा है, कोई बुराई कर रहा है, लेकिन सुशील कुमार जैसे शख्स का बहाली होना अच्छा संकेत है। अच्छा संकेत इसलिए क्योंकि वो आदमी जो कहता है कि हम जब स्कूल में जाएंगे तो पढ़ाने के अलावा कुछ नहीं करेंगे, वो आदमी जो कहता है हमारा काम सिर्फ और सिर्फ पढ़ाना ही है और हमको टीचर बनना ही था, क्योंकि हमने आज नहीं, आज से 2014 में ही, माने 9 साल पहले हमने बीएड कर लिया था और हमको शिक्षक ही बनना था, और अब सुशील कुमार शिक्षक बन गए हैं। बीपीएससी का एग्जाम उन्होंने क्रैक कर लिया, ग्यारहवीं बारहवीं के बच्चों को साइकोलॉजी वो पढ़ाएंगे और सुशील कुमार इससे बहुत खुश भी हैं। मिला जुलाकर बिहार के बच्चों को अब एक अच्छा मास्टर साहब मिलेंगे और अच्छे मास्टर साहब के मिलने से क्या होगा ये हमको बताने की जरूरत नहीं है। बाकी आपके इस पर क्या विचार है कमेंट बॉक्स में बताइएगा। मेरा नाम प्रशांत है, बहुत बहुत धन्यवाद।